नमस्ते, टेस्टी खाना बनाना में मैं बन्दा आप सब का हैर्दिक स्वागत करती हूँ आच्छा कुछ लोगों को खाना बहुत गरम गरम खाते हैं गरम गरम खाने में हैं टेस्ट मिलता है और कुछ लोगों को ठंडे खाने में टेस्ट मिलता है लेकिन अगर में खिचडी हो खाने में, लेफ्ट ओवर खिचडी, तो जो ठंडा खाना खाना प्रिफर करते हैं, वो भी गरम खाना मांगेंगे, पता है, एक खिचडी ही एक ऐसी चीज होती है, कि जो बची हुई बासी खिचडी रहती है, उसको किसी को भी खाने का मन नहीं क करता है क्योंकि जो ठंडा खाना खाते हैं वो भी खिचडी गरम ही प्रिफर करते हैं आज बस कुछ कुछ ऐसी ही रिस्पी आप लोग के साथ शेयर करने जा रहे हैं अब लेफ्ट ओवर खिचडी का भजिया पकाओडा पकाओडी बहुत नाम से जाना जाता है यह उसी के रि आज आप लोगों के साथ यह रिस्पी शेयर करती हूं बहुत यूजफुल होगा चलो हम चुरू करते हैं बनाना यहां पर मैंने एक कब भर के एकदम लिफ्ट ओवर खिचडी ले लिया है खिचडी बासी देखने में भी थोड़ा अजीब लगने लगता है ऐसी हालत हो ज अब इसमें मैं डालोंगे क्या प्याज ले लिया है बड़े साइज का और टू टेबल स्पोन बारी कटा हुआ हरा धनिया है और टू टेबल स्पोन ही मेरे पास यह हरा प्याज था स्प्रिंग ओनियन यह मैंने ले लिया है ऑप्शनल है आप चाय तो डाले नहीं तो आप कर सकते हैं एक टेस्पूट मैंने बारी कटा हुआ हरी मिर्च ले लिए यहाँ पर ध्यान यह देना कि जो मैंने प्याज काटा है थोड़े बड़े-बड़े साइज का काटा है एक दम बारी हमें नहीं काटना है क्योंकि हम जब भजिया तलेंगे ना खाने में जब मुझ में यह बड़े-बड़े बाइट आएंगे ना प्याज के बहुत अच्छे लगेंगे यह सारा जो है एक साथ हम इसमें एड़ कर देंगे सज्जियों को अब इसी के साथ में ही मैं यहाँ पे आधा कप लिया है बेसन यह बेसन डाल दोंगे और एक टेबलस्पून एकदम फु होड़ा सा यहाँ पे हाँ थीज़पून जीरा, होल जीरा डाल दे रहे हैं अब वन फोर टीसपून हम ही डाल देंगे, टू पिंच जितना ही क्योंकि बेसन डाल रह तो हीं डालना जरूरिये ह। थोड़ा सा हम मसाला एड़ कर देंगे फलेवर के लिए बन फोर टीसपून धनिया पॉदर और 1 फोर्ट असपून ही मैं हल्दी पॉदर डाल रही हूं हारा मिर्च डाला है तो इसी साफ से हम लाल मिर्च पॉदर डालेंगे custom tea लाल मिर्च का पॉदर ab mandates बुदर या है अब अब यह सारा इंग्रेडियन्स हो गया अब हमें इसको हाथ से मिक्स करना है पहले हमें खिचडी में प्रॉपर जितना क्योंकि खिचडी थोड़ा सा गेला है तो पहले इसमें हम मिक्स कर लेंगे फिर जरूरत होगा ओपर से हम पानी डालेंगे हमें इसमें बिल्गुल भी पानी डालने की जरूरत नहीं पड़ी है हमें इसी थरह से रेड़ी करना है इसको अगर मिक्स कम है और सूखा हो जा रहा है यह हमारा तो आप पानी डाल की थोड़ा सा गेला कर सकते हैं अब इसको हमें fry करना है, तेल हम चेक कर लेते हैं, गरम हुआ है कि नहीं, एक ड्रॉप डाल के देख लेते हैं, हमें बहुत जादा तेज गरम तेल नहीं चाहिए, इदम परफिक्ट गरम हो गया है, अब ये पकोड़ा जो है, अपने मन मुताविक बड़े छोटे साइज में आप इसको तल सकते हैं, एक बार में जितना आएगा उतना हम डाल देंगे, इसी तरह से हम सारा डाल देंगे, इसको सेखने के लिए हमें मेडियम हाई फ्लेम का इस्तेमाल करना है, तो इसको उलट पलट के चारो तरफ से हम एक तम बढ़िया गोल्डन ब्राउन होने तक हम पका लेंगे, लेकिन आज को बिल्कुल भी हम स्लोपे नहीं करेंगे, क्योंकि इसको पकने में टाइम नहीं लग रहा है जादा, उलट पलट के मैंने चारो तरफ से एक तम गोल्डन ब्राउन कर लिया है, देख सकते हैं, थोड़ा मैंने बड़े-बड़े साइज का बनाय है बझे इसी तरह से, आप लोग भी बना सकते हैं, और बाकी का भी जो है हम इसी तरह से सेख लेते हैं, बहुत ही बड़ियां, शॉफट, शॉफट यह भजिया हुआ है हमारा, यहाँ पर हमारा इक तम बड़ियां, लेफ्ट और खिचडी का नास्ता बनकर रेडी हो गया, पकोड़ा भजिया जो भी बोलो आप और इतने जल्दी बना हुआ है और इसका जो फ्लेवर है बता नहीं सकती एक्तम मिक्स फ्लेवर आ रहा है इस भजिया का और इतम सौफ्ट और इसमें बता दूं कि राइस का जो आटा है आप जरूर डालेंगे क्योंकि उससे थोड़ी स इसमें में क्रिस्पनेश रहती है राइस का अटा ना हो तो आप कांस्टार जो आता है वो डाल सकते हैं और इसका सौफ्ट ने लेज सकते उपर से कितना करगंची है राइट और अंदर से एक्तम सौफ्ट है और बढ़ियां कूख हुआ है बहुत ही अमेजिन टेस्ट आ र आप खा सकते हैं इसको यह रेसिपी देखने के बाद आप लेफ्ट और खिच्डी जान बोश करके बचाएंगे अब सुबह सुबह उठें और बढ़िया एकदम ब्रिक्फस्ट में इसका भजिया बनाकर खा ले चाय के साथ कितना अच्छा लगेगा ना उमेंद करती है कि र लाइक शो जो नए हो चैनल पर सबस्क्राइब जरूर कर देंगे अब मैं आप लोगों को नेक्स रेसिपी साथ मिलती हूं थैंक यू बाए